हेलो दोस्तों चलिए कैसे हैं आप सब हम यहां पे जैसे कि मैंने आपको इंफर्म किया था कि audit के अंदर हम exam point of view के ध्यान में रखते हुए हम एक series start कर रहे है जो basically audit trick series होगी हमारी यहां पर इस series के अंदर क्या होगा कि हम हर एक point को अपने trick के इसा आप से याद करते चलेंगे यहां पर हमारा मकसद क्या होगा कि जो भी topic हम discuss कर रहे है जो भी topic हम read कर रहे हो exact हमारे दिमाग में बैट लिया जाए ठीक है कई बार क्या होता है कि हम इसे समझ तो लेते हैं लेकिन याद नहीं रह पाता और याद नहीं रह पाता तो इसका कोई मतलब नहीं बनता exam के अंदर क्योंकि exam के अंदर आपको वह चीज लिखनी होती है ना कि आपको समझनी होती है ठीक है आपने समझा है आपने याद रखा है ठीक है लेकिन आ यहाँ पे हम एक भी point को discuss नहीं करेंगे, हम यहाँ पे जो point होते हैं, उसको directly याद कैसे कर सके, उस तरीके से trick discuss करेंगे, ठीक है, तो सबसे पहले ही मैं यह clear कर देता हूँ, कि हम किसी भी point को यहाँ पे discuss नहीं करेंगे, हम यहाँ पे point को कैसे याद कर सकते हैं, इसके लिए trick क क्या होती है कोई ऐसे जनरल जो है सेंटेंस हम कुछ याद करें याद करने के सिर्फ और सिर्फ ट्रिक बताई जाएगी यह स्पैसिफिकली ओडि ट्रिक के हिसाब से ठीक है तो यहाँ पे मैं पहले ही क्लियर कर देता हूँ हम नारी सीरी स्टार्ट होने से पहले कि हम यहाँ किसी भी टॉपिक को डिसकस नहीं करने वाले हम यहाँ पे टॉपिक को याद कैसे करना है उसके लिए हम मैनत करेंगे ठीक है तो हमारा मकसद होगा कि जैसे ही वीडियो लेक्चर खतम हो जाता है मतलब कि यह जो हमारा वीडियो है आप जिस भी पॉइंट के लिए देख रह चाहिए ठीक है और उस तरीके से ही आप याद कर पाएं तो यहाँ पे घुम फिर के मैं बता दू कि उस टॉपिक का जो कंटेंट है बिसिकली एक्जाम में जितना लिखना है वो आपके दिमाग में बिठा जिए जाए वो हमारा मकसद रहेगा यहाँ ठीक है याद रहा नह टॉपिक की बात करेंगे हम टॉपिक का एक्जाम में बिल्कुल भी नहीं देंगे क्योंकि वह आप अपने लेक्चर में कंप्लीट करके आए होंगे यह आपका प्री एक्जाम औरियंटेड ओडिट ट्रिक हमारी सीरीज रहेगी कि एक्जाम के अगले दिन भी कोई टॉप बात करेंगे पॉइंट नुबर टू ओरीजीन औरिटियो में आपको याद रखने वाली बात डायरेक्ली हम इस वीडियो में जैसे कि मैने बात कि आपको याद रखने वाली बात जुए वह ही डिसक्स की जाएगी बाके बाते जो है आपने इसाप से रिट कर सकते हैं तो एक आद बार आप उसे read कर सकते हैं, लेकिन जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इस series के अंदर, वो आपको compulsory as it is याद रखने की कोसिस करनी है, ठीक है, आईए, origin of audit, origin of auditing में ये topic के अंदर आपको basically तीन तरीके के point याद रखने हैं, MC की point of view से पूछा जा सकता है, तो fourth century BC के अंदर, जो kotilya का अर्थ सास्त्र था, उसके अंदर auditing का reference अल्रेडी देखने को मिला था, इससे मतलब हमारे पास में, जो auditing का reference था, वो बहुत पहले से हैं, अभी यहाँ पे auditing कोई नया subject या कोई नया trick नहीं है, auditing बहुत पहले से चलता हा रहा है, यह यहाँ पे बताने की कोशिस करी गई है, तो सबसे पहला point हमारे याद रखना है, as it is, दिमाग में याद रखिए कि कोटilya के अर्थ सास्त्र में, जो है auditing का reference देखने को मिला था, यह याद रखीगा fourth century BC, ठीक है, second point याद रखेंगे कि auditing जो हम यहाँ पे बोलते हैं, जो audit word बोलते हैं, यह आपका originate हुआ था, latin word add आया, ठीक है, audit बोलते है, ठीक है, आप जो भी pronunciation करें, लेकिन word आपका जो है, याद रहना चाहिए, मतलब कि आपको spelling आपको याद रखनी है, spelling mistake इसमें बिल्कुल भी नहीं चलेगी, अगर आप जो है, कुछ राइटिंग वगेरा पूछ लिया गया, ठीक है, चोटा मोटा question पूछ लिया गया, तो ध्यान रहे सर, word में जो spelling लिखते हैं, उसमें यहाँ पे बिल्कुल भी गलती ना होनी चाहिए, इसमें जो है, अगर गलती हुई, तो marks कर जाएंगे, ठीक है, तो pronunciation आपके अपने हिस सुनना, पहले क्या हुआ करता था, कि पहले यहाँ पे auditor, जो है, जो पहले के जमाने में, auditor जो है, वो लोगों को सुनता था, और accounting प्रिपेर करता था, इसलिए तब यहाँ पे order, addire, जो भी word आपका है, बोला जाता था, जिसका मतलब था two year, और वक्त जलते चलते हमने इसे जो है, record करना start कर दिया, और इस word को हमने बदल दिया है, audit से, ठीक है, अब हम इस word को क्या बोलते है, audit, ठीक है, इसके बाद third point आपको याद रखना है, third point आपको याद रखना है, कि first auditor general, ठीक है, first auditor general of the India, appoint किस ने किया था, British India 1860 के अंदर जो है, first auditor general को appoint किया गया था, अभी फिलाल की बात करे, तो हमारा जो CAG है, लोग के अंदर पढ़ते हैं, controller and auditor general जो है, हमारे पास में, यह फिलाल जो है, auditor के नाम से जाना जाता है, मतलब कि जो government की यहाँ पे, तो basically यहाँ पे मैं कहना चाहता हूँ, कि जो government के receipt or expenditure है, उनका जो यहाँ पे auditing, presently, जो auditor करता है, auditor को हम यहाँ पे कहता है CAG, ठीक है, CAG भी बोला जाता है, CAG भी बोला जाकता है, अपनी तरीके से, लेकिन, short form to exam में लिखना नहीं, आपको full form ही लिखना है, तो मैं हमेसा कहता हूँ, कि pronunciation चाहे मरजे, आप अभी कर लीजे, practical life में तो आपको सीखी जाएंगे, लेकिन, फिल कि ICEI, इंडिया, इस्टिट्ट ओफ चार्टेड अकाउंटन अफ जे इंडिया, 1949 के इसाफ से यर याद होना चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पे statutory body जो है, वो parliament के अंदर regulate कर भी हुई थी, 1949 के अंदर, यह fourth point है नहीं, आपको याद होना चाहिए, यह basically expect किया जाता है आप से, ठीक है, तो mainly three point है, जल्दी से हम इसे याद कर लेंगे, वीडियो थोड़ा से बढ़ा हो सकता है, क्योंकि हम यहाँ पे कुछ चीज़ों को लिख लिख के हम याद करनेंगे, ठीक है, आप इसे speed बढ़ा के भी देख सकते है, ठीक है, exam point हो भी कही साबसे, लेकिन हम यहाँ आप याद करेंगे, सबसे पहला point याद करिया है, इसे सबसे पहला point cotilier, ठीक है, cotilius earth sastra, ठीक है, cotilius earth sastra, ठीक है, cotilius earth sastra, जो यहाँ पे आपका year दिया गया था, year याद रहना चाहिए, fourth century BC के अंदर, ठीक है, auditing का जो है reference, जो है, cotilius earth sastra में था, जो कि यहाँ पे year fourth century BC, सबसे पहला point था, as it is, इस तरीके से याद रखना है, मैं आपको बताता चल रहा हूँ कि क्या चीज़ आपको याद होनी चाहिए, इतनी चीज़ याद हो कोई, काम कतम, वो sufficient, complete हो गया, ठीक है, वो point आपका complete हो गया, second point आपको याद होना चाहिए, कि यह जो audit है, यह एक word से derive हुआ है, originate हुआ है, ठीक है, originate हुआ है, तो कौन से word से originate हुआ है, तो यह word है, adire, ठीक है, a, u, d, i, r, e, spelling, आपके mistake नहीं होनी चाहिए, spelling as it is, याद रखेंगे, यह latin word है, याद रखेगा, यह क्या है सर, यह latin word है, जिसमें से हमारा audit निकल क्या है, तो पहले यह word हुआ करता था, और इस word का मतलब था कि to here, ठीक है, सुनना, to here, ठीक है, और वह word चलते, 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 आज के present के जमाने में इसे हम audit कहते हैं, और third point हम यहाँ पर याद रखेंगी, कि हमारे पास में जो currently, जो auditor है, उसे हम क्या कहते है, CNAG, ठीक है, CNAG कहते है, CNAG भ लेकिन इतना खास नहीं है, इस year के अंदर, लेकिन यहार हमारे पास में याद हो जाता है, तो कोई दिकत वाली बात नहीं है, 1860 के अंदर, जो है, first auditor general, जो है, British नहीं यहाँ पर point किया था, वक्ते, चलते, चलते, presently, CNAG, जो है, government के receptor expenditure का auditing करती है, तो three point हमारे पास में य British जो है, लोगों ने यहाँ पर point किया था, 1860 के अंदर, और presently, इसे बदल दिया गया है, अभी हम presently हमारा जो government का, receipt and expenditure का, जो भी auditing करता है, वो कौन है, sir, CAG, control and auditor general of the India, fourth point है नहीं, लेकिन याद होना चाहिए, 1949, क्या है, sir, ICAI, तीक है, इसके बाद हमारे पास में third point आ जा होंगे,